हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम जानेंगे कि अगर आप सैमसंग का फ़ोन इस्तेमाल करते हो और आप चाहते हो कि कॉल आने पर आपका फ़ोटो दिखाई दे, यानी कॉलिंग बैकग्राउंड में आपका फ़ोटो शो होए, तो आप ऐसी सेटिंग कैसे कर सकते हो, आइए जानते हैं। यहाँ पे आपको अलग से कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करना है, फ़ोन के अंदर ही वो सेटिंग दी हुई है। सबसे पहले आपको डायलर पैड में जाना है, जहाँ से आप कॉल करते हो। ऊपर आपको यहाँ पे तीन डॉट मिलेंगे, इस पर टच करना है, आपको मिलेगा सेटिंग्स। सेटिंग्स पे आपको आना है, आपको ये पेज मिलेगा। आपको यहाँ पे मिलेगा कॉल बैकग्राउंड, आप देख पा रहे हैं। आपको इस पर टच करना है, आप ऐसे पेज पे पहुँचोगे। आपको दोनों सिम में एक एक करके करना पड़ेगा। तो सबसे पहले पहले सिम में आइए, इस पर टच करिए, आपको मिलेगा बैकग्राउंड, इस पर आइए, प्लस के आइकन पे टच करिए, सिलेक्ट फ्रॉम गैलरी पे जाइए और गैलरी से वो फ़ोटो लीजिए जिसे आप लगाना चाहते हो। तो डाउनलोड फोल्डर के अंदर मेरा एक फ़ोटो है, मैं जाता हूँ नीचे की तरफ, यहाँ पे एक फ़ोटो है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे मैं ये वाला फ़ोटो लगाऊंगा। तो आप इसे बड़ा छोटा भी कर सकते हो ऐसे करके, और इसे एडजस्ट कर सकते हो। और यहाँ पे आपको मिलेगा सेट एज कॉल बैकग्राउंड, इस पर टच कर लीजिए। इसके अलावा आपको यहाँ पे दूसरी सिम में भी ऐसे करना पड़ेगा। पहले सिम में आपने कर दिया होगा, दूसरी सिम में आइए, बैकग्राउंड में जाइए, प्लस के आइकन पे टच करिए, गैलरी पे जाइए, फेवरेट मिलेगा, ये आपको फ़ोटोज़ मिल जाएगी। आपको इस पर टच करना है और अपना फ़ोटो ले लेना है। तो यहाँ पे मैं ये वाला फ़ोटो लूँगा इसके अंदर, और इसे आप सेट एज कॉल बैकग्राउंड पे कर दीजिए और आपका फ़ोटो सेट हो जाएगा। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।